Testbook लेकर आ रहा है कुछ ऐसा जो है वक्त से आगे और कल्पना से परे। एक ऐसा रण जिसमें नहीं होगा कोई अस्त्र शस्त्र, सवालों का होगा प्रहार। जीतेगा वही जिसके पास होगा ज्ञान का भंडार। होंगे कई योद्धा जो भेदना चाहेंगे इस चक्रव्यूह को करके हर चुनौती को पार। होंगे पुरस्कार अपार, और जो हर चुनौती को करेगा पार उसी की होगी जय जयकार। रणभूमि है तैयार, बस योद्धाओं का है इंतजार।
हेलो गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? Good evening everyone, good evening. तो स्टूडेंट्स आज हम डिस्कस करने वाले एक मॉक टेस्ट एग्जाम लेवल के जो क्वेश्चंस हैं आज हम वो डिस्कस करेंगे। किसके लिए? NHPC JE Civil के लिए, राइट। लेकिन ये नहीं है कि ये जो क्वेश्चंस है सिर्फ और सिर्फ एनएचपीसी के लिए डिजाइंड हैं। अभी बहुत सारे एग्जाम्स होने वाले हैं स्टूडेंट्स। अगर आप लोग मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे हो तो मैंने बहुत सारे एग्जाम्स की नोटिफिकेशन डाली है वहाँ पे। एमएचएडीए का एग्जाम है, राजस्थान का जो स्टेट वाला एग्जाम है, राइट, वो भी अभी होने वाला है। इसके अलावा, अ, यूरेनियम कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का जो एग्जाम है वो होने वाला है, राइट। और भी बहुत सारे एग्जाम्स अभी होने वाले हैं। तो ये जो क्वेश्चंस आज मैं लेकर के आया हूँ आप लोग के लिए, ये सिर्फ उसी एनएचपीसी एग्जाम के लिए वैलिड नहीं है, सारे एग्जाम्स के लिए valid, right. So I hope that you will, uh, be benefited from this particular series that we I am, uh, जो भी चल रही है Testbook के साइट पे। आगे बढ़ने से पहले स्टूडेंट्स मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताना चाहता हूँ। ऑलरेडी हमने Testbook की साइट पे जो AE का बैच लॉन्च किया है, अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है किसी भी स्टेट लेवल के AE एग्जाम की तैयारी करने के लिए, uh, सिविल इंजीनियरिंग में, तो आप इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हो। इस बैच में आपको 230 प्लस live classes देखने को मिलेंगी। इसके अलावा 5000 प्लस प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे स्टूडेंट, बिकॉज आपको पता है कि practice makes a person perfect. इसके अलावा स्टूडेंट आपको बहुत सारे क्विज कॉम्पिटिशन्स मिलेंगे and apart from it you will also be getting the PDF notes also. ये एक पेड कोर्स है आपका, but you can enter the coupon code Varun and capital of K और आपको 20% का फ्लैट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा स्टूडेंट्स। सिमिलरली अगर आप में से कोई जो है जूनियर इंजीनियर एग्जाम की तैयारी कर रहा है स्टूडेंट्स किसी भी स्टेट की या सेंट्रल गवर्नमेंट के जेई की अगर आप तैयारी कर रहे हो, आप इस बैच में एनरोल करा सकते हैं। This is the batch number 2, batch number 1 almost आपका खत्म हो गया। इस बैच में भी आपको बहुत सारी क्लासेस मिलेंगी, प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, क्विज कॉम्पिटिशन्स होंगे इसमें। इसके अलावा आपको पीडीएफ फाइल्स भी आपको दी जाएंगी। ये कोर्स भी एक पेड कोर्स है, but you can enter the coupon code Varun and capital of K और आपको 20% का फ्लैट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा।
अगर आप में से स्टूडेंट्स कोई गेट 2023 को टारगेट कर रहा है सिविल इंजीनियरिंग में, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, GATE civil engineering 2023 live coaching batch, जो कि अभी हमने Testbook पे लॉन्च किया है स्टूडेंट्स। इसकी क्लास अभी स्टार्ट होने वाली है। ये भी एक आपका पेड कोर्स है, but you can enter the coupon code Varun and capital of K और आपको 20% का डिस्काउंट आपको इस पर भी मिल जाएगा। और एक बहुत ही अमेजिंग बैच स्टूडेंट जो हम लोगों ने लॉन्च किया Testbook पे, वो है गेट एंड ईएससी का कंबाइंड बैच 2023 को टारगेट कर रहे हैं स्टूडेंट्स। में हम लोग सब कुछ डिस्कस करेंगे, टनल इंजीनियरिंग, ब्रिज इंजीनियरिंग, जो भी ऐसे ऐसे टॉपिक्स जो आपने सुने हैं बस आज तक, वो सारे के सारे के ऊपर जो है डिटेल में डिस्कशन होगा, राइट। ये भी एक पेड कोर्स है आपका, but you can enter the coupon code Varun in capital of K और आपको 20% का फ्लैट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। एंड स्टूडेंट्स आप लोग मेरा जो है टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ फाइल्स चाहिए you can join the Telegram group. इसके अलावा बीच बीच में क्विज कॉम्पिटिशन्स होते रहते हैं, आप मेरे से कोई डिस्कशन करना चाहे तो आप डिस्कशन भी आप कर सकते हैं। और जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट क्लॉज हैं आईएस कोड के या फिर कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, वो मैं वहां पे उसका स्क्रीनशॉट डालता रहता हूँ, ठीक है। Also students like share subscribe कर दीजिए फटाफट, right, because that is the only motivation that we get from your side. अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा आएगा तो फ्यूचर में आपके लिए ज्यादा लेक्चर्स में लेकर के आता रहूंगा। चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। Let us start this particular series. Yes, good evening everyone, कैसे हो आप सब? गुड इवनिंग, बिल्कुल बिल्कुल गुड इवनिंग एवरीवन। फटाफट लाइक कर दीजिए स्टूडेंट्स को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, देखिए स्टूडेंट घबराइएगा मत, ध्यान से क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। मैक्सिमम क्वेश्चंस जो है थ्योरेटिकल क्वेश्चंस है, राइट। न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बहुत ही कम है, बिकॉज आपको भी पता है कि आजकल ये जो पीएसयूज के जो जेई के एग्जाम्स होते हैं मैक्सिमम आपसे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस पूछता है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number one on your screen is question number one, part of the brick. एक बार मार्कर चेंज कर लेता हूं, पढ़िए इसको आप जरा ध्यान से। Part of the brick which has a half header face and half stretcher face is known as what? बहुत <clears throat> बहुत ही आसान क्वेश्चन है। हाफ इसमें हेडर है, उसमें हाफ इसमें स्ट्रेचर है। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। एनीवन? ओके, वन का सी बोल रहे हैं, वन का सी। हाफ हेडर फेस है इसमें, हाफ स्ट्रेचर फेस है, कौन बताएगा? ओके, वन सी, वन सी, कोई वन बी बोल रहा है। ध्यान से पढ़िए ध्यान से पढ़िए इसको। ओके बी, देखा, देखा कहा था ना स्टूडेंट्स कंफ्यूजन होगी, तो आज के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे कंफ्यूजिंग वाले हैं। ओके, कोई डी बोल रहा है, कोई बैट बोल रहा है, और कोई वन का बी, वन का बी, वन का बी, कोई वन बोल रहा है, बैट बोल रहा है, स्ट्रेचर, और कोई, और कोई। देखिए students, half header face and half stretcher face, देखो कैसा होगा, समझिएगा बड़े ध्यान से। लेट अस से ये आपका ब्रिक है, right, let us say this is the brick. मान लो कि पूरा ब्रिक है आपका कंप्लीट, ये आपका ऐसे ब्रिक है आपका, ठीक है। लेट अस से आपका कंप्लीट ब्रिक है आपका। इसने बोला कि हाफ हेडर फेस है और हाफ स्ट्रेचर फेस है, मतलब फेस है आपका लेकिन हाफ है, राइट। तो हाफ कैसे होगा आपका, अगर आप इसको यहां से काट दो स्टूडेंट्स, राइट, अगर आप इसको यहां से काट दो इसको और इसको बाहर निकाल दो आप, तो क्या बचेगा आपके पास? आपके पास इस टाइप से कुछ बचेगा आपके पास, ये देखो ये वाला, राइट, इस टाइप से कुछ बचेगा आपके पास, ठीक है।
ऐसे कुछ काट दिया आपने इसको ऐसे करके, ऐसे, right, and somewhat like this, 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 right. तो क्या होगा, that is called as the king closure. So king closure is the correct answer. जिसने भी किंग क्लोजर स्टूडेंट्स मेरे को आंसर दिया, that is the correct answer, ठीक है। अब आप में से कुछ लोग बोलोगे सर इसमें तो क्वीन क्लोजर हो जाएगा, तो उसमें हाफ स्ट्रेचर कैसे होगा स्टूडेंट्स, राइट। स्ट्रेचर तो पूरा ही दिखता है आपको क्वीन क्लोजर में। क्वीन में क्या करते हैं, यहाँ से काटते हैं, हाफ हेडर होगा लेकिन स्ट्रेचर तो आपको पूरा देखने को मिलता है। ये बोल रहा है कि हाफ हेडर है और हाफ स्ट्रेचर है, तो king closure is the correct answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question is question number 2, the slump test for finding out the workability in concrete, the maximum size of aggregate should not exceed. देखो ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं कंफ्यूजिंग वाले, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। <clears throat> ओके, बी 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 बी, ये आईएस की प्रोविजन है डायरेक्टली स्टूडेंट्स, राइट। आईएस की डायरेक्टली प्रोविजन दी हुई आपको, राइट। दो आईएस कोड में प्रोविजन, लेकिन जो ये वाली जो प्रोविजन है रिगार्डिंग द एग्रीगेट्स, ये आपको दिया हुआ है आईएस डबल वन डबल नाइन में, आईएस डबल वन डबल नाइन में आपको ये वाली प्रोविजन दी हुई है इसके रिगार्डिंग। बताइए क्या होगा इसका आंसर, ट्राई कीजिए। ओके, बी बी बी, बिल्कुल सही students, option number B is the correct answer. Should not exceed more than 38 mm, बिल्कुल सही, option number B is the correct answer, ठीक है। And regarding the, uh, slump test students की स्लम्प टेस्ट की क्या वैल्यू होगी, कंसिस्टेंसी क्या होगी कंक्रीट की, ये मैं आपके जो है ग्रुप पे डाल चुका हूं। अगर आपका स्लम्प जो है 0 से 25 है तो वो आपका जो है वेरी ड्राई कंक्रीट है, और ये पूरी टेबल मैं आपके ग्रुप पे डाल चुका हूं टेलीग्राम पे, आप देखिएगा, आपको काफी कुछ समझ में आपको वहां से मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, अगला क्वेश्चन है आपके पास, next question is question number 3, ये आसान क्वेश्चन है। Gypsum is added to cement in small quantity. बताइए स्टूडेंट जिप्सम क्या काम करता है सीमेंट के अंदर, एनीवन ट्राई कीजिए। अ, सर टीएचडीसी की डेट आ गई, उससे रिलेटेड कुछ करा दीजिए। अ, प्रताप जी आप ये वाले क्वेश्चंस कीजिए, टीएचडीसी का लेवल भी सेम ही रहने वाला है, राइट। आप ये वाले क्वेश्चंस कीजिए अच्छे से, आपको समझ में आएगा। Okay, controls the setting time, बिल्कुल सही student, A is the correct answer, right. तो एक तरह से आपका रिटार्डर की तरह काम करता है आपका जिप्सम, आपका जिप्सम का केमिकल फॉर्मूला क्या आपका C S O four into two times of H two O, it, it works as a retarder. और रिटार्डर क्या करेगा आपका, it controls the initial setting time. बहुत बढ़िया student, option number 1 is the correct answer. तो जिप्सम किसकी तरह काम करता है, it works as a retarder, retarder. इसका फॉर्मूला क्या है आपका, C S O four into two times of H two O. आगे बढ़ते हैं, next question is question number 3, the moisture content of timber used in building frames can be. आज ही मैंने आपके ग्रुप पे एक स्क्रीनशॉट डाला है, अगर आपको याद हो, आज ही डाला है, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। सर क्लियरली विजिबल नहीं है, सब कुछ क्लियर है विजय यादव जी। आप एक काम कीजिए, अपना जो, अ, यूट्यूब में ना नीचे चरखा होगा तो चरखे पे क्लिक करके और क्वालिटी को इंक्रीज कीजिए, आप, आपको दिखाई देगा। बिकॉज मैंने भी बगल में यूट्यूब खोला हुआ है आपके कमेंट्स देखने के लिए, मेरे को सब कुछ साफ दिखाई दे रहा है। ओके, फोर्थ का भी, फोर्थ का भी बिल्कुल सही, आज ही मैंने डाला है, बिल्कुल सही।
बहुत सही students, option number B is the correct answer, 8 to 12% is the correct answer, right. Building frames की वहां पे बात हो रही है, if you discuss about the building frames तो 8 to 12% is the correct answer. बहुत बढ़िया, इसका रीजन क्या है मैंने आपके ग्रुप पे डाला हुआ स्टूडेंट्स, आप चेक कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, question number 5, dash is a type of lime obtained by calcination of limestone and consists of 95% or more CaO and less than 5% of impurities. इस लाइम को हम लोग क्या बोलते हैं, बताइए इसका आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन जब हमने पहले भी किया हुआ, जब मैंने आपको डीएफसीसी का एग्जाम सॉल्व कराया था तो वहां पे भी हमने क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ था, राइट। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। Anyone? Okay, fat lime, fat lime, और कोई, और कोई? फैट लाइम, जबरदस्त, क्या बात है स्टूडेंट, सब याद करके बैठे हो आप तो, बिल्कुल सही स्टूडेंट, ऑप्शन नंबर यस, बिल्कुल सही। And whosoever is watching this lecture student, फटाफट लाइक कर दीजिए एवरीवन, मोर देन 45 पीपल आज वाचिंग राइट now, फटाफट लाइक कर दीजिए। फैट लाइम बिल्कुल सही स्टूडेंट, जबरदस्त, बहुत बढ़िया, option number 4 is the correct answer, fat lime is the correct answer, ठीक है। और रिगार्डिंग लाइम ऑल्सो मैंने आपके ग्रुप पे एक स्क्रीनशॉट काफी पहले डाला था, शायद एक हफ्ता हो चुका है, आप उसको भी एक बार चेक कर लेना, ठीक है। Question number 6, solidification of molten magma at the surface of the earth's earth results in the formation of what? बताइए। Number 1 sedimentary, basalt and traps, granite and metamorphic. बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। ओके, बी बी बी, बिल्कुल सही स्टूडेंट। देखिए जब भी आपका मैग्मा जो है सॉलिडिफाई होता है कूलिंग की वजह से, आपका लावा जब मैग्नीफाई होता है, we get the igneous rocks, right. और इग्नियस का एग्जांपल क्या है आपका, basalt and traps are the example of igneous rocks. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स आपका, that is option number igneous कहां पे आपका, अच्छा basalt and traps is the correct answer, option number 2 is the correct answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया स्टूडेंट, जिसका भी आया that is the correct answer, ठीक है। ओके आगे बढ़ते हैं, next one is question number 7। और इग्नियस रॉक भी दो टाइप की होती है, भी आप याद रखिएगा स्टूडेंट, राइट। एक आपके पास होती है इंट्रूसिव इग्नियस रॉक होती है, एक आपके पास एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक होती है। ये जो बेसाल्ट और ट्रैप है ना, ये आपके एक्सट्रूसिव, अ, इग्नियस रॉक्स के एग्जांपल है, ये भी आप याद रखिएगा, राइट। और जो इंट्रूसिव, अ, इग्नियस रॉक्स हैं उसके क्या क्या एग्जांपल है आपके, जो प्लूटोनिक रॉक्स आपकी बनती है, ग्रेनाइट जो है आपका वो आपका इंट्रूसिव का एग्जांपल है। इसके अलावा आपका जो डाइक है वो भी आपका इंट्रूसिव का एग्जाम्पल है। इसके अलावा आपका जो है डाइक्स हो गया, ग्रेनाइट हो गया, और भी बहुत से एग्जांपल्स हैं। डेक्स होता है आपका, डेक्स भी आपका उसी का एग्जांपल है। ये आपके एक्सट्रूसिव के एग्जांपल्स है। बेसाल्ट हो गया आपका, जो है, अ, ट्रैप्स हो गया आपका, right. These are the examples of the extrusive igneous rocks. इसके अलावा आपका ब्लैक स्मोकर्स भी होता है, वो भी आपका, अ, एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक का आपका एग्जांपल है, ठीक है। बहुत बढ़िया स्टूडेंट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 7, इसका आंसर बताइए। The length and width and depth of an excavated earthwork are this much, right. Calculate the total work required for the excavation if the rate of excavation per meter cube is rupees 300. बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। ओके, 1296 बोल रहे हैं, 1296, और कोई, और कोई?
इजी क्वेश्चन आप पहले आप वॉल्यूम निकाल लीजिए, राइट, और उसके बाद आपको रेट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। बिकॉज ये इस टाइप के एस्टिमेट को हम लोग क्यूबिक एस्टिमेट भी बोलते हैं, ठीक है ना। हाँ, वॉल्यूम निकाल लीजिए आप इसका 1296, 129, बड़ा सिंपल है, बिल्कुल सही स्टूडेंट। देखिए जरा, तो पहले आप वॉल्यूम निकाल लीजिए इसका, एक्सकवेशन का वॉल्यूम कितना होगा, ये आपका हो जाएगा 6 into zero point eight and into zero point nine, जो भी इसका आंसर आएगा उसके वॉल्यूम को फिर आप इसके रेट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, वॉल्यूम इंटू 300, तो, तो आपके पास टोटल आपका आईएनआर आ जाएगा। तो मैं एक बार कैलकुलेट कर लेता हूँ कितना आएगा। आप लोग कैलकुलेटर से यूज मत कीजिएगा स्टूडेंट्स, मैं कैलकुलेटर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। Six into point eight into point nine into आपका 300 हो जाएगा, तो आपका आ जाएगा 1296। सो 1296 is the correct answer, बोले तो option number 2 is the most appropriate answer. बहुत बढ़िया स्टूडेंट, ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल सही। सर क्लियर नहीं दिख रहा थी, मेरे को तो क्लियर दिख रहा है बिल्कुल एकदम, राइट। मैंने भी यूट्यूब खोला हुआ है बगल में आपके कमेंट्स देखने के लिए, मुझे तो सब कुछ साफ दिखाई दे रहा है। एक बार यूट्यूब में ना आप नीचे जाइए एक बार जरा, राइट, ये बगल में ना देखो ये, अ, चरखा बना हुआ है, राइट, तो चरखे पे क्लिक करके आप अपना क्वालिटी को, अ, जो है 720p कर दीजिए आप, तब आपको और ज्यादा साफ दिखाई देगा आपको, right, make it as 720p। Sir आप यूज करते कैलसी, हम क्यों नहीं? अरे भैया एसएससी जेई आप, आप लिखोगे कि मैं लिखूंगा, या फिर जेई के एग्जाम आप लिखोगे कि मैं लिखूंगा, ठीक है। मैं तो बहुत सारे काम करता हूं, मैं तो सुबह 6 बजे भी उठ जाता हूं, आप उठते हो सुबह 6 बजे? क्वेश्चन नंबर 8 बताइए इसका आंसर क्या होगा। सिक्योरिटी डिपॉजिट इज, बताइए सिक्योरिटी डिपॉजिट क्या होता है। Number 1 deposited at the time of filling tender, number 2 deposited by the contractor whose tender is accepted, number 3 deposited at the time of opening tenders, number 4 deposited for fair competition. बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। <clears throat> सर एक सीट के लिए फॉर्म फिल करना चाहिए कि नहीं? विजय कुमार जी बिल्कुल करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए, राइट, बिल्कुल करना चाहिए एक फॉर्म फिल, राइट। शादी भी तो एक ही लड़की से होगी, अब आप बोलोगे सर एक ही लड़की से मेरी शादी हो रही है, दो से क्यों नहीं हो रही है? तो कोई बात नहीं, एक वैकेंसी अगर आप एलिजिबल हो तो फिल कर दो, कोई दिक्कत नहीं, क्या पता उसी में आपका सिलेक्शन हो जाए, नोबडी नोज दैट, ठीक है ना। <clears throat> ओके, क्या बोल रहे हो आप लोग? बी बोल रहे हो, बी बिल्कुल सही, B is the correct answer. ये सिक्योरिटी डिपॉजिट तब आपका हम लोग करते हैं जब आपका टेंडर एक्सेप्ट हो जाए, ताकि कल को अगर मान लो कि आपका कॉन्ट्रैक्टर जो है अगर वो डिले कर दे कॉन्ट्रैक्ट में, या फिर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ और भी गड़बड़ी हो जाए आपकी, राइट, वो एज पर द स्पेसिफिकेशन काम ना करे, तो आप उसका सिक्योरिटी डिपॉजिट जो है उसको जब्त आप कर सकते हो, राइट। तो that is why security deposit there. Starting में हम लोग टेंडर के साथ ईएमडी भी जमा करते हैं, अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट, और जो बाद में आप सिक्योरिटी डिपॉजिट देते हो ना तो उसमें से ईएमडी आपका माइनस भी हो जाता है, ठीक है ना, ऐसे भी हम लोग करते हैं। जनरली जो आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट होता है वो 10% के आसपास लिया जाता है टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट का, अप्रोक्सीमेट 10% के आसपास, ठीक है। तो option number 2 is the correct answer, बहुत बढ़िया, ठीक है, हाँ बिल्कुल सही।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 9, इसका आंसर बताइए। A straight bar which is fixed at the ends A and B and having the elastic modulus E and cross section area A is subjected to a load P is equal to this much at C as shown in the figure. The reactions at the end are. देखो ऐसे क्वेश्चंस में ना आपको कॉम्पैटिबिलिटी कंडीशन लगानी होती है। कॉम्पैटिबिलिटी कंडीशन क्या है? देखो ए और बी जो है ना दीवार फिक्स है, तो कितना भी आप बीच में लोड लगाओ जो टोटल डिफॉर्मेशन होगा वो जीरो होगा। The total deformation is going to be equal to zero. इसका मतलब जो एसी का, अ, एक्सटेंशन होगा वो सीबी का कंप्रेशन के बराबर होगा, तभी तो आपके दीवार के बाहर नहीं जाएगा, right. The total deformation is going to be equal to zero. तो ये वाला फंडा लगा करके आप इसको सॉल्व कर सकते हो। ट्राई कीजिए, इसका आंसर क्या आएगा? एनीवन? ओके, नाइन्थ का सी बोल रहे हैं, और कोई? नाइन्थ का सी, नाइन्थ का सी। <clears throat> थ्री थ्री, देखो बड़ा आसान क्वेश्चन है, देखिए जरा कैसे होगा। मान के चलिए, एक काम करता हूं मैं मार्कर ब्लैक लेता हूं। देखो मान के चलिए कि यहां पे जो आपका रिएक्शन लग रहा है वो आपका आर ए लग रहा है और यहां पे जो आपका रिएक्शन लग रहा है वो आपका आर बी लग रहा है। तो पहली इक्वेशन तो मेरी ये बन जाएगी कि भैया R A plus R B, R A plus R B जो आपका होगा that will be equal to P. तो पहली इक्वेशन तो मेरे पास ये बन गई, इक्विलिब्रियम इक्वेशन। दूसरी इक्विलिब्रियम इक्वेशन क्या होगी कि जो टोटल डिफॉर्मेशन है वो जीरो होगा, या मैं ये भी बोल सकता हूं the deformation in AC will be equal to deformation in PB, मैं ये भी बोल सकता हूं, I can also write like this, right. And we know that deformation is given by, uh, P L upon E A, that is load into length upon E into A, right. Now students I can use this particular equation. ये मान लो कि इक्वेशन नंबर 2 है आपका, मैं अपनी फोटो को ना ऑफ कर देता हूं ताकि मैं इसको ज्यादा, uh, स्पेस पे लिख पाऊं। Let me turn off my video also. हाँ अब देखिए जरा, तो देखिए स्टूडेंट्स ये आपका हो गया delta A is equal to delta P B आपका हो जाएगा, ठीक है, C B, sorry not P B, C B, P तो आपका लोड है, ठीक है। तो एक काम कीजिए, ये आपका हो जाएगा P into L upon E, E की वैल्यू क्या है, ई तो कुछ दिया नहीं इसने आपको, तो मान के चलिए सेम ही आपका E into A is equal to R B into 2 times of L divided by E and into A. तो ई ए, ई आपका कैंसिल हो गया आपका स्टूडेंट्स, राइट, एल एल आपका कैंसिल हो गया, तो आपका आर ए जो होगा that will be equal 2 times of R B. आप इसको यहां पे पुट कर दीजिए स्टूडेंट्स, जब आप यहां पे पुट करोगे तो क्या हो जाएगा आपका, that will be equal to 3 times of R B is equal to P, और आर बी जो होगा that will be equal to P by 3, और पी कितना है आपका, that is equal to 120 newton. So 120 divided by 3, तो ये आपका हो जाएगा 40, राइट। ये आपका 40 हो जाएगा, तो आर ए कितना आ जाएगा आपका, आर ए आपका आ जाएगा 80। तो एक आपका 80 हो गया, एक आपका 40 हो गया, तो बोले तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसमें, option number, yes, option number 3 is the correct answer, right, because इसने क्या बोला हुआ है, the reactions at the ends are, option number 3 is the correct answer, ठीक। आई होप स्टूडेंट्स ये आपको समझ में आएगा। अगर समझ में आया तो एक बार थम्स अप कीजिएगा फटाफट, जस्ट शो मी थम्स अप, फिर हम आगे बढ़ेंगे फटाफट। शो मी थम्स अप, हाँ बिल्कुल सही, एक बार फटाफट थम्स अप शो कीजिए स्टूडेंट, फिर हम आगे बढ़ते हैं फटाफट।
ठीक है, चलिए। एंड जो भी देख रहे हैं फटाफट लाइक कर दीजिए आप लोग, लाइक करने में कुछ चाहता नहीं, एक ही मोटिवेशन चाहिए होता है और लाइक वाइक का पैसा नहीं मिलता, ठीक है ना। लाइक से बस ये कि चलो बच्चों को पसंद आ रहा है तो बस यही होता है और कुछ नहीं होता। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, question number 10, bending moment at any section in a conjugate beam gives dash in the actual beam. बताइए, जब आप बेंडिंग मोमेंट निकालते हो कॉन्जुगेट बीम में तो आपको एक्चुअल बीम में क्या पता चलता है? बताइए इसका आंसर क्या होगा। आज ही मैंने आपके ग्रुप पे जो है टेलीग्राम ग्रुप पे एक स्क्रीनशॉट डाला था, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। अच्छा मैं अपना फोटो ऑन कर लेता हूँ, एक सेकंड रुकिए। हाँ ओके, डिफ्लेक्शन, डिफ्लेक्शन, सब लोग डिफ्लेक्शन बोल रहे हैं, पक्का पक्का डिफ्लेक्शन होगा, अलग तो नहीं होगा ना स्टूडेंट, बताइए जरा। डिफ्लेक्शन, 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 बिल्कुल सही student, option number, that is option number 3 is the correct answer, deflection is the correct answer. आज ही मैंने आपके ग्रुप पे जो है स्क्रीनशॉट डाला है कि जब थीटा निकालोगे तो क्या मिलेगा, और जो बेंडिंग मोमेंट निकालोगे तो क्या मिलेगा, शेयर फोर्स निकालोगे तो क्या मिलेगा, राइट। जो फ्री एंड होगा आपका वो कॉन्जुगेट में फिक्स एंड हो जाएगा, तो ये सभी मैं आपको बता चुका हूं। तो option number 3 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, question number 10 on your screen is, जो बेंडिंग इक्वेशन है, बेंडिंग इक्वेशन को हम लोग फ्लेक्सुरल फॉर्मूला भी बोलते हैं, it is also called as the flexural formula. तो बताइए इसका आंसर क्या होगा स्टूडेंट्स, राइट, बताइए इसका आंसर क्या होगा फ्लेक्सुरल फॉर्मूला का, ट्राई कीजिए, आसान क्वेश्चन है बहुत ज्यादा। एनीवन? ओके, 1 1 1 1, और कोई, और कोई, और कोई, 1 1 1, बिल्कुल सही स्टूडेंट, बहुत ही सिंपल है आपका, that is sigma by Y is equal to M by I is equal to E by R. इसको हम लोग sigma is equal to M by Z भी कर दे, जहां पे जेड के आपका सेक्शन मॉडुलस है। जेड से क्या क्या पता चलता है, economic of economy of a section, और जेड से आपको जो है स्ट्रेंथ भी पता चलती है किसी सेक्शन की, ठीक है ना। बिल्कुल से option number 1 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, <clears throat> question number 12, which of the following assumptions is incorrect about the long column? Long column जब हम लोग आइलर्स थ्योरी लगाते हैं तो बहुत सारी assumptions होती हैं, इसमें से कौन सी assumption जो है आपकी that is incorrect? Now who will give me the answer, try कीजिए, एनीवन। ध्यान से पढ़िए स्टूडेंट, राइट, गलती मत कीजिएगा, ध्यान से पढ़िए, जल्दबाजी मत कीजिए आप। ओके, टेंथ का ए बोल रहे हैं, टेंथ का ए, सिंटू पटेल जी लगता है नेट कुछ ज्यादा तेज चल रहा है आपका, थोड़ा सा सही कीजिए। टेंथ का ए कहां से बोल रहे हैं आप? ट्वेल्थ का डी, ओके, हिमांशु भी डी बोल रहे हैं, और कोई, और कोई, कोई सी भी बोल रहा है, कोई डी भी बोल रहा है, डी डी डी, बिल्कुल सही, option number D is the correct answer आपका, ये इनकरेक्ट है आपका। The material is non homogeneous and anisotropic, हमारा अजम्पशन क्या होता है, it is homogeneous and isotropic, right. तो ये अजम्पशन आपकी गलत, गलत है आपकी, and this is the correct answer of this question, that is option number 4 is the correct answer, ठीक है। Let us move to the next question. Question number 13 on your screen is, a closed coil helical spring is subjected to an Axial load, the stress which is not produced in the wire of the spring. ये क्वेश्चन हमने जब मैंने आपको डीएफसीसीएल का मॉक टेस्ट कराया था, ये क्वेश्चन हमने वहां पे भी सॉल्व किया था। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा अगर आपको याद हो तो, if you remember this. Okay, nature lover के लगता है कि घर के आसपास बारिश हो रही है, आज बारिश बहुत तेज हो रही है ना। हम्म, थर्टीन का डी, बेंडिंग स्ट्रेस बोल रहे हैं, बेंडिंग स्ट्रेस। और कोई? ये मैंने आपको पहले भी कराया हुआ है स्टूडेंट्स, याद रखिएगा, इसको गलती मत कीजिए आप लोग, ये मैंने आपको पहले भी कराया हुआ है। क्लोज्ड हेलिकल स्प्रिंग में कौन सा स्ट्रेस डेवलप नहीं होता है? देखो टॉर्शन तो होता ही होता है, ये तो सबको पता है, टॉर्शन तो होता ही होता है, राइट। इसके अलावा शियर स्ट्रेस भी डेवलप होता है, there is also shear stress. Confusion आती है बेंडिंग स्ट्रेस में और कंप्रेसिव स्ट्रेस में, तो बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। इलेक्ट्रिकल का क्लास होता है क्या सर? नहीं नहीं students, right. The correct answer of this question is compressive stress is the correct answer. Compressive stress जो आपका जनरेट नहीं होता। बेंडिंग स्ट्रेस भी जब आपका लोड जो है एक्चुअली लगता है ना, तो एक्सियल लोड का एक कंपोनेंट जो आपका बेंडिंग स्ट्रेस भी कॉज करता है, बिकॉज आपका स्प्रिंग जो है बेंडिंग भी होता है, right. So option number 2 is the correct answer. इसमें आपका टॉर्शन शियर स्ट्रेस भी डेवलप होता है, आपका डायरेक्ट शियर स्ट्रेस भी आपका डेवलप होता है और बेंडिंग स्ट्रेस भी आपका डेवलप होता है। ऑप्शन नंबर 2 आपका डेवलप नहीं होता, कंप्रेसिव इसमें आपका डेवलप नहीं होता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, द रिंग बीम, ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन को। The ring beam of an Intze tank carries a hoop tension of 120 kilonewton. The beam cross section is 250 mm wide and 400 mm deep and is reinforced with 4 bars of 20 mm diameter of Fe415 grade. The modular ratio of concrete is 10. The tensile stress in the concrete is what? बताइए, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स आपका, ये वर्किंग स्ट्रेस मेथड से सॉल्व होगा। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। सर एमपीपीएससी ए का भी पढ़ाओ। देखिए स्टूडेंट्स इतने एग्जाम्स होते हैं ना, अगर सभी का पढ़ाने लग जाएंगे, राइट। देखो मेजोरिटी के साथ हमेशा चलना चाहिए। इस बार जो मेजोरिटी है वो एनएचपीसी के साथ थी, अगर सारे स्टेट का पढ़ाने लग गया स्टूडेंट तो दिन भर मैं क्लास ही लेता रहूंगा, राइट, बहुत मुश्किल हो जाएगा ना। बताइए इसका आंसर क्या होगा सर? एमपीपीएससी ए, अभी आप ये क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, वैसे क्वेश्चन आपको वहां पे मिलेंगे, आप इसको सॉल्व कीजिए एक बार जरा, देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। बताइए फटाफट, वर्किंग स्ट्रेस मेथड लगाइए, आपका आंसर आ जाएगा। ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स। ओके 1.07, ओके फोर्टीन्थ का 2 बोल रहे हैं। देखिए स्टूडेंट पहले मैं यहाँ पे ना फॉर्मूला आप लोग के लिए लिख देता हूं। तो जो सिग्मा टी आपका आएगा ना, टेंसाइल स्ट्रेस जो कंक्रीट में होगा, that is equal to hoop tension, hoop tension आपको दिया हुआ है, and divided by B into D and plus modular ratio minus one and multiplied by AST, area of steel. So ये आपका फॉर्मूला है। अगर आपको फॉर्मूला पता है स्टूडेंट तो बहुत बढ़िया, नहीं पता है तो एक बार जाके आप पढ़िए अपने नोट्स वगैरह जो भी आपने बनाए होंगे प्रिपरेशन के टाइम पे। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। अब मैंने आपको फॉर्मूला भी लिख दिया यहाँ पे। टी आपका हुप टेंशन है आपका रिंग बीम में, बी आपका width of the ring beam है आपका, और क्या लिखा है मैंने आपका, डी लिखा है, डी आपका depth of the ring beam आपका, एएसटी आपका एरिया ऑफ टेंसाइल रिइंफोर्समेंट है आपका, राइट। इसके अलावा एम आपको पता है मॉडुलर रेशियो आपका होता है, M modular ratio of concrete आपको दिया हुआ है, राइट। तो आप बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। ओके ओके बताइए, बी बी देखिए स्टूडेंट सॉल्व करते हैं जरा इसको, लेट अस सॉल्व इट। तो एक काम करते हैं, सिग्मा टी की जो वैल्यू हो जाएगी, तो हुप टेंशन कितना दिया आपको, हुप टेंशन आपको दिया हुआ 120 किलो न्यूटन, तो आपका हो जाएगा 120, अभी फिलहाल इसको किलो न्यूटन में ही रखते हैं, divided by B into D. B आपको दिया हुआ है 250, बी आपको दिया है 250, राइट, और ये आपको दिया है 400, तो आपका हो जाएगा 250 इंटू 400 आपका ये हो गया, and plus modular ratio minus one, modular ratio आपको 10 दिया हुआ है, that is equal to 10 minus one into area of steel. तो एरिया ऑफ स्टील कैसे निकलेगा आपका, area of steel is equal to number of bars into pi by four into D square. तो यहां से आपका एरिया ऑफ स्टील निकल जाएगा, तो कितना हो जाएगा आपका, 4 बार्स हैं आपके पास into pi by four multiplied by twenty square. तो 4 से 4 कैंसिल हो गया आपका, ये आपका हो जाएगा pi into four hundred, because twenty square that is equal to four hundred. ये किलो न्यूटन है, इसको मैं न्यूटन में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ मल्टीप्लाई बाय 1000 करके। तो सिग्मा टी की जो यहां से वैल्यू आएगी स्टूडेंट्स, देखो ट्राई करना कि कैलकुलेटर आप यूज मत कीजिए, देखो मैं तो यूज करूंगा because again as said I am not writing the exam. So 120 into 1000 divided by 250 into 400 and ये आपका हो जाएगा, अ, plus nine into nine three point one four one into four hundred, ये आपका आ जाएगा स्टूडेंट्स 1.07 के आसपास, अप्रोक्सीमेटली 1.07 के आसपास आपका आंसर आ जाएगा। तो 1.07 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर के आसपास आपका आंसर आ जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, option number 2 is the most appropriate answer, जिसका भी आया है that is the correct answer, बिल्कुल सही, हाँ बिल्कुल सही। अब आगे बढ़ते हैं, question number 15, shrinkage crack in RCC slab can appear due to. आपने देखा होगा जब, अ, जब आपको कास्टिंग करते हो, राइट, और जब आप उसकी क्योरिंग वगैरह की तरफ जाते हो तो वहां पे श्रिंकेज क्रैक्स वगैरह पड़ जाते हैं। श्रिंकेज क्रैक्स आने का मेन रीजन क्या है, what is the main reason for the shrinkage crack, बताइए इसका आंसर क्या होगा। ओके, 1 1 1, और कोई? 1 1 1 1, और कोई, और कोई? बिल्कुल सही, 1 इज द करेक्ट आंसर, मेरे को सोचना ही नहीं आपका, right. Option number 1 is the correct answer. अगर आप प्योपर, प्रॉपर अगर आप क्योरिंग नहीं करते हो, if due to the impure, improper curing, then obviously shrinkage, uh, cracks will develop. बहुत बढ़िया। Question number 16 on your screen is, what is the maximum diameter of the main reinforcement used in the slab of overall thickness 160 millimeters as per IS 456 2000? बताइए इसका आंसर क्या होगा, एनीवन?
And whosoever is watching this lecture student, फटाफट जो है आप जो है लाइक कर दीजिए इसको। अ, सर पेपर की डेट आ जाती है और मेरा कुछ सब्जेक्ट वीक है, हाइड्रोलॉजी, इरिगेशन, इन्वायरमेंट मैंने पढ़ा नहीं है, क्या करूँ सर, एग्जाम क्रैक हो पाएगा? देखिए रोमित गुप्ता जी, आजकल कंपटीशन इतना है कि अगर आपको लगता है कि मैं दो तीन सब्जेक्ट को स्किप करके रैंक लेकर के आ जाऊँगा, तो अगर किस्मत अगर आपकी अच्छी है तो बहुत बढ़िया स्टूडेंट, तो शायद ला सकते हो। लेकिन मैंने स्टूडेंट ऐसा कोई आज तक देखा नहीं जो कोई दो तीन सब्जेक्ट को स्किप करके और अच्छी रैंक लेकर के आ जाए, राइट। तो बेटर रहेगा कि देखो आपने हाइड्रोलॉजी भी स्किप कर दिया, इरिगेशन भी स्किप कर दिया, इन्वायरमेंट भी आपने स्किप कर दिया, तो बचा क्या फिर, राइट। अगर मान लो कि मैक्सिमम एक क्वेश्चन यहीं से आ गए तो फिर तो हो गई बल्ले बल्ले एग्जाम में, राइट। तो बेटर है कि आप पढ़ लीजिए उसको, अभी टाइम होगा एग्जाम में, बेटर पढ़ लीजिए, राइट। मैं ये नहीं बोलूँगा एग्जाम क्रैक हो जाएगा, नहीं होगा एग्जाम, तो इनको पढ़ने के बाद भी शायद क्रैक ना हो स्टूडेंट्स, ये भी आप ध्यान रखिएगा रोमित गुप्ता जी, राइट। लेकिन पढ़ लोगे तो चांस है क्रैक होने का, ठीक है, नहीं पढ़ोगे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। इट इज बेटर कि आप पढ़ लो उसको। ओके, सिक्सटीन का क्या आंसर है? ट्वेंटी बोल रहे हैं, और कोई, और कोई, और कोई? ओके, ट्वेंटी, ट्वेंटी, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है आपका, राइट। तो आपका जो बार का डायमीटर है आपका I S four five six में दिया हुआ है, shall not exceed one eighth of the total thickness of the slab, right. तो वन एट्थ कर दो इसको, तो थिकनेस क्या दिया है आपको, दैट इज वन सिक्सटी एम एम, तो वन सिक्सटी डिवाइड बाई एट आप कर दो, कितना हो जाएगा आपका, eight into sixteen, that is twenty. तो ट्वेंटी एम एम से आपका ऊपर आपका नहीं होना चाहिए, तो क्या हो जाएगा आपका option number four is the most appropriate answer, right. तो फाइव बाई एट से आपका कभी भी आपका ज्यादा नहीं होना चाहिए डायमीटर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, question number four is the correct answer. Next question is question number seventeen. As per India standard code of practice for pre-stress concrete, this much, the minimum grade of concrete to be used for the post-tensioned and pre-tensioned, uh, structural elements are respectively. ये क्वेश्चन पहले मैं जब आपको D F C C L के बारे में बताया था तो वहां पे भी हमने ये क्वेश्चन सॉल्व किया था स्टूडेंट्स, अगर आपको याद हो तो बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। ओके, फोर फोर फोर, और कोई, और कोई, फोर फोर, डी डी डी, बिल्कुल सही student, option number D is the correct answer, बहुत बढ़िया, राइट। तो आपका जो है पोस्ट टेंशन के लिए हम लोग एम ट्वेंटी का इस्तेमाल करेंगे मिनिमम, और प्री टेंशन के लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे एम फोर्टी का। बहुत बढ़िया student, option number four is the correct answer, बहुत बढ़िया। Question number eighteen, losses in pre stress like shrinkage and relaxation comes under what, right. ये इस बारे में रिगार्डिंग मैंने आपके ग्रुप पे एक स्क्रीनशॉट भी डाला हुआ है, आप बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। जो श्रिंकेज और रिलैक्सेशन लॉसेस हैं ये किस लॉसेस के अंदर काउंट होते हैं, बताइए इसका आंसर क्या होगा। एनीवन, ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए। हाँ बिल्कुल सही, पोस्ट टेंशन के लिए जो कवर है आपका minimum cover that is thirty M M और आपका प्री टेंशन के लिए ट्वेंटी एम एम, बिल्कुल सही बिट्टू, बिल्कुल सही, very good. Time dependent, very good student. जो आपका श्रिंकेज और रिलैक्सेशन जो है आपका वो किसके अंडर आते हैं, they come under the time dependent losses, बहुत बढ़िया, option number two is the most appropriate answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है आपके स्क्रीन पे, diamond pattern of bolting is beneficial over the chain and staggered bolting because of what, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स। डायमंड, अ, जो बोल्टिंग है आपकी उसको हम लोग ज्यादा प्रेफर क्यों करते हैं, what is the main reason for it, anyone?
ओके, टू टू, बिल्कुल सही स्टूडेंट। जो डायमंड है आपका, जो बोल्टिंग है उसमें जो आपका एफिशिएंसी होता है, एफिशिएंसी आपका मैक्सिमम, राइट। और एफिशिएंसी स्टूडेंट तीन तरह की एफिशिएंसी हम लोग निकाल, दो तरह की एफिशिएंसी बेसिकली हम लोग निकालते हैं। एक है आपका एफिशिएंसी ऑफ जॉइंट, राइट, एक तो जिसमें हम लोग प्लेट लेते हैं और जॉइंट लेते हैं, एक आपका होता है जिसमें हम लोग प्लेट लेते हैं और बोल्ट लेते हैं, राइट। तो वहां पे जो मिनिमम निकल करके आता है that is called as the efficiency of the joint. आपने क्वेश्चन वहां पे सॉल्व किए होंगे I S steel वगैरह में, राइट, बिल्कुल सही। तो जो डायमंड है आपका उसकी एफिशिएंसी सबसे ज्यादा होती है, that is why it is actually preferred. Option number क्या हो जाएगा इसका, डायमंड कहां पे गया आपका ऑप्शन, या option number two is the correct answer. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। Question number twenty, according to I S this much the effective Uh, the maximum effective slenderness ratio for a tension member in which a reversal of direct stress occurs due to loads other than the wind or seismic load. ये क्वेश्चन ना जाने हम क्लास में कितनी बार कर चुके हैं। I guess ये अभी तक आपको रट्टा इसका लग गया होगा, राइट, इसका रट्टा शायद आप लोगों को लग चुका होगा अभी तक इसका। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए एनीवन। ये क्वेश्चन ना जाने हमने पता नहीं क्लास में कितनी बार सॉल्व किया, ट्राई कीजिए। ओके, वन वन वन, बहुत बार सॉल्व किया स्टूडेंट्स ये वाला क्वेश्चन क्लास में, बिल्कुल सही। Option number one is the correct answer, very good, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। Option number one is the correct answer, one eighty is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Question number twenty one, the fasteners in gusseted base plate are designed for what? जो फास्टनर्स लगे होते हैं आपके नीचे गसेटेड बेस में, राइट, मान लो कि कॉलम है आपका, यहाँ पे आपने गसेटेड बेस प्लेट आपने लगा रखी है, इस टाइप से आपने लगा रखी है, मान लो यहाँ पे जो आप फास्टनर्स वगैरह यूज करते हो वो किस चीज के लिए डिजाइन होते हैं, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। अब से क्लास सात बजे होगी, नहीं संडे था राहुल जी तो आज हमने क्लास को सात बजे किया, अदरवाइज क्लास आपकी डेली दोपहर में बारह बजे होगी, ठीक है। आज संडे था तो संडे को तो हम भी थोड़ा घूम फिर के आ जाएं संडे को, है ना। हाँ फिफ्टी फिफ्टी फिफ्टी, बिल्कुल सही स्टूडेंट्स। तो फिफ्टी परसेंट हम अज्यूम करते हैं कि फिफ्टी परसेंट जो लोड है आपके वो कॉलम जो लोड है आपके वो फास्टनर्स को कैरी करेंगे, फास्टनर्स कैरी करेंगे, और बाकी जो फिफ्टी परसेंट है वो डायरेक्टली आपका जो कॉलम है आपका वो आपका कैरी करेगा, ठीक है। तो फिफ्टी परसेंट लोड के लिए हम लोग जो है इसको डिजाइन करते हैं फास्टनर्स को। Option number two is the most appropriate answer. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। Question number twenty-two on your screen is, if the number of possible hinges are four and the degree of static or degree of indeterminacy of the structure is two, then the maximum the possible number of independent mechanism will be. ये मैं आपको पहले इसका फॉर्मूला बता चुका हूं स्टूडेंट्स, राइट। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। एनीवन जिसने लास्ट लेक्चर अटेंड किया होगा उसको पता होगा नंबर ऑफ प्लास्टिक हिंजेस हम लोग कैसे निकालते हैं। बताइए इसका आंसर क्या होगा स्टूडेंट्स, ट्राई कीजिए एवरीवन। ओके बताइए बताइए बताइए। बी बी बी, और कोई बी बोल रहे हैं, और कोई?
वन वन वन, बिल्कुल सही, n minus r is the correct answer, right? N minus r is the correct answer, right? If the possible number of plastic hinges are 4, ये आपका n आपका 4 हो गया, एंड द स्टैटिक इंडिटर्मिनेसी आपका 2 हो गया, तो 4 minus 2 that is equal to 2। तो दो तरीके से आपका ये फेल हो सकता है, राइट? देखिए स्टूडेंट्स, ये मैकेनिज्म का मतलब क्या है? फॉर एग्जांपल let us से आपके पास एक फिक्स्ड बीम है, ये वाली, राइट? ये आपके पास एक फिक्स्ड बीम है, राइट? और यहाँ पे आपने जो है लेट अस से लोड आपने लगा दिया, तो इसका मैकेनिज्म क्या होगा स्टूडेंट आपका, ये किस तरीके से फेल हो सकती है? एक हिंज आपका यहाँ बन जाएगा, एक हिंज आपका यहाँ बन जाएगा, एक हिंज आपका यहाँ बन जाएगा, राइट? तो मैकेनिज्म को फॉर्म करने के लिए मिनिमम 3 हिंज की रिक्वायरमेंट है आपको, right? At least 3 hinges are required to form a mechanism, right? तो आपका ये जो बीम है आपका कुछ इस टाइप से आपका झूल जाएगा, let us से लाइक दिस, राइट? ये आपका बीम कुछ इस तरीके से आपका झूल जाएगा लाइक दिस। तो यहाँ पे आपका प्लास्टिक हिंज बन जाएगा, यहाँ पे प्लास्टिक मोमेंट डेवलप होगी, ये भी आपका प्लास्टिक हिंज है, यहाँ पे प्लास्टिक मोमेंट डेवलप होगी आपकी, और ये भी आपका प्लास्टिक हिंज है, यहाँ पे भी आपकी प्लास्टिक मोमेंट आपकी डेवलप होगी, ठीक है स्टूडेंट्स। तो that is how you calculate the value of these things, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number 1 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं question number 23। For the centrally supported uniform beam as shown in the figure, values of F1 and F2 when the beam is in equilibrium. यहाँ पे आप वेरिग्नॉन थ्योरम लगा सकते हो, you can apply the Varignon theorem. Varignon theorem, अगर आपको वेरिग्नॉन थ्योरम नहीं पता क्या होती है तो आप इसको नॉर्मली भी सॉल्व कर सकते हो, समेशन ऑफ एफ वाई 0 लेकर के एंड समेशन ऑफ मोमेंट 0 लेकर के अबाउट एनी लोड, तो वहां से भी आपका इसका आंसर आ जाएगा। बताइए इसका आंसर क्या होगा स्टूडेंट्स, ट्राई कीजिए एवरीवन। ओके, हाँ बिल्कुल सही, इंडिटर्मिनेसी माइनस प्लास्टिक हिंजेस, बिल्कुल सही। इसका बताइए इसका आंसर क्या होगा? अच्छा वो R plus one, R plus one तो कोलैप्स के लिए होता है आपका, राइट? कोलैप्स के लिए जो नंबर ऑफ प्लास्टिक हिंज निकलते हैं वो आपके आर प्लस वन होते हैं। For collapse we have the number of plastic hinges equal to R plus one. ये आपसे मैकेनिज्म की बात कर रहा है, मैकेनिज्म एन माइनस आर है आपका। मैकेनिज्म मतलब कितने तरीके से वो फेल हो सकता है, that is called as the mechanism, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक बीम है आपकी, वो सपोर्ट से फेल हो सकती है, वो एक उसका एक मैकेनिज्म हो गया। एक बीम आपकी सेंटर से फेल हो सकती है, वो आपका एक मैकेनिज्म हो गया स्टूडेंट्स, राइट? तो that is called as the mechanism. इसका बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। ओके, 23 का 1 बोल रहे हैं, 1, 3.5 एंड 1.5, और कोई ट्राई कीजिए इसमें, ट्राई कीजिए इसको, बड़ा सिंपल है। एक तो समेशन ऑफ एफ वाई आप जीरो लगा दीजिए और किसी भी लोड के अबाउट आप मोमेंट को आप जीरो ले लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। बड़ा इजी क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या होगा।
वन वन वन, बड़ा सिंपल है। देखिए स्टूडेंट सॉल्व करते हैं जरा इसको। तो पहले काम कीजिए आप जरा, let us do one thing. पहले हम लोग निकालते हैं यहाँ से F one plus F two जो है आपका, that will be equal to five. तो पहला फॉर्मूला तो मेरे पास यही आ गया, that is F one plus F two is equal to five. ये कहां से आया मेरे पास? From summation of F Y is equal to zero, right. अब एक काम करो, किसी भी लोड के अबाउट आप जो है मोमेंट को जीरो ले लो। किसी भी एक काम करते हैं, मैं फाइव पॉइंट के अबाउट, फाइव के अबाउट मैं मोमेंट को जीरो ले लेता हूँ। कितना हो जाएगा आपका? That will be equal to F one into three will be equal to how, F one into three will be equal to, थोड़ा अच्छे से लिखता हूँ उसको जरा, वेट, वेट कीजिए जरा, हाँ इसको अच्छे से लिखता हूँ जरा, एक सेकंड रुकिए। हाँ तो आपका हो जाएगा ये वाला, जस्ट वेट अ सेकंड ना, कहाँ गया ये रहा। हाँ तो F one into three will be equal to F two into seven. तो दो इक्वेशंस आ गए मेरे पास friends, I have two equations now, F one plus F two is equal to five and F one into three is equal to F two into seven. By using these two equations हम लोग आराम से जो है एफ वन और एफ टू की वैल्यू को निकाल सकते हैं, right. Once you put the values आपको जो आंसर मिलेगा that is option number one is the correct answer. F one आपको थ्री पॉइंट फाइव मिल जाएगा और एफ टू आपको वन पॉइंट फाइव आपको मिल जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। आगे बढ़ते हैं। Next question is question number twenty four. The mercury does not wet the glass tube. This is due to the property of the liquid known as. बताइए इसका आंसर क्या होगा? जो मर्क्यूरी है आपका, आपने देखा भी होगा स्टूडेंट्स आपका मर्क्यूरी को, तो मर्क्यूरी जो उसको वेट नहीं करता, राइट। तो मर्क्यूरी इस टाइप से आपका मेनिस्कस बनाता है, इसको हम लोग बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं कॉन्वेक्स अपवर्ड्स, कॉन्केव डाउनवर्ड्स और कॉन्वेक्स अपवर्ड्स मेनिस्कस इसको बोलते हैं। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? Who will give me the answer? Try कीजिए। इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं हम लोग? सी सी सी, सरफेस टेंशन, और कोई? सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन, और कोई, और कोई? सरफेस, बिल्कुल सही, option number C is the correct answer, right. Option number C is the correct answer. और एक चीज और है, जो चीज, अ, ग्लास को वेट नहीं करती स्टूडेंट्स, राइट, जैसे मर्क्यूरी आपका ग्लास को वेट नहीं करता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? नॉन वेटिंग फ्लूइड। और जो चीज ग्लास को वेट करती है, जैसे पानी और ग्लास है, राइट, तो पानी जो है आपका वो मैक्सिमम ग्लास के सरफेस को आपका, अ, एक्वायर करता है या उसको कवर करता है, that is called as a wetting fluid, right. तो वेटिंग फ्लूइड, नॉन वेटिंग फ्लूइड भी आप याद रखिएगा। अगेन स्टूडेंट्स ये डिपेंड करता है सरफेस के ऊपर भी, राइट। जरूरी नहीं कि मर्क्यूरी आपका हमेशा नॉन वेटिंग होगा, मर्क्यूरी के बहुत सारे ऐसे मेटल्स के ऊपर आप रखोगे ना तो वो एज अ वेटिंग फ्लूइड भी बिहेव करता है। तो जरूरी नहीं कि मर्क्यूरी आपका हमेशा नॉन वेटिंग होगा, और जरूरी नहीं है कि वाटर आपका हमेशा नॉन वेटिंग होगा। वाटर को बिटुमिन की एक लेयर के ऊपर रखो, it will become a non wetting fluid, right. जरूरी नहीं कि वाटर भी आपका हमेशा वेटिंग होगा, ठीक है ना। तो ये एक्चुअल में ये सरफेस के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन से सरफेस के ऊपर आप उसको रख रहे हो, लेकिन जो प्रॉपर्टी है that is called as a surface tension. Option number three is the correct answer. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। Question number twenty five, a flow is said to be supersonic if the, बताइए ये मैक नंबर का क्वेश्चन है आपका, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, इसका आंसर बताइए, इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए students, everyone just try to give me the answer. Supersonic की बात हो रही है, सुपरसोनिक, थ्री थ्री थ्री, और कोई, और कोई, कोई थ्री बोल रहा है, कोई टू बोल रहा है। देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपको एक काम करता हूं, मैक नंबर की यहाँ पे वैल्यूज भी लिखवा देता हूं, that is also important, right. अगर आपका मैक नंबर जो है, if the Mach number is less than 0.8, ये एग्जैक्ट वैल्यूज हैं, अलग-अलग बुक में इसकी वैल्यूज अलग-अलग है, but these are the exact values, right. इसको हम लोग बोलते हैं subsonic flow, this is called as the subsonic flow, clear. अगर आपके मैक नंबर की वैल्यू जो है पॉइंट वन, पॉइंट एट और वन पॉइंट थ्री के बीच में लाई करती है, पॉइंट एट एंड वन पॉइंट थ्री के बीच में अगर आपके मैक नंबर की वैल्यू लाई करती है, this type of flow is said to be as a transonic flow, transonic flow. अगर आपके मैक नंबर की वैल्यू जो है वो वन है, एग्जैक्ट वन है, इसको हम लोग बोलते हैं सोनिक फ्लो। अगर एग्जैक्ट वन है आपकी, एग्जैक्ट वन है आपकी, तो इसको हम लोग बोलते हैं सोनिक फ्लो। तो हम लोग बोल सकते हैं कि sonic flow is a type of a transonic flow, उसी के अंदर आपका लाई करता है, ठीक है। अगर आपके मैक नंबर की वैल्यू जो है वन पॉइंट थ्री से लेकर के, ये लाइट चली गई क्या? शायद लाइट, स्टूडेंट्स एक काम करो, लाइट चली गई शायद, एक सेकंड। हाँ, अगर आपके मैक नंबर की वैल्यू स्टूडेंट्स आपकी वन पॉइंट थ्री से फाइव के बीच में लाई करती है, इसको हम लोग बोलते हैं सुपरसोनिक फ्लो। यहाँ पे मैं लिखता हूं वन पॉइंट थ्री से, अ, फाइव के बीच में लाई करती है, इसको हम लोग बोलते हैं supersonic flow. And last one students, अगर आपके मैक नंबर की वैल्यू जो है it is greater than five, इसको हम लोग बोलेंगे हाइपरसोनिक फ्लो। यहां पे लिख देता हूं मैं हाइपरसोनिक फ्लो, ठीक है स्टूडेंट्स। आई होप ये आपको समझ में आया होगा। So these are the various values of the Mach number. अब क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि जो मैक नंबर है आपका वो किसके बीच में लाई कर रहा है, the Mach number is lying between, uh, the Mach number, अच्छा सुपरसोनिक की बात कर रहा है कि सुपरसोनिक क्या होगा आपका, तो सुपरसोनिक में आपका आ जाएगा वन पॉइंट थ्री से फाइव, राइट। तो if the velocity of flow is very high, this doesn't make any sense. Mach number is in between one and six, more or less almost the correct answer, right? Mach number is more than six, not correct, right? If the discharge is, this is also incorrect. So option number two is the most correct answer. Option number two is the correct answer because ये आपसे सुपरसोनिक की बात कर रहा है, तो आप अप्रोक्सीमेटली आपका वन से सिक्स के बीच में आपका लाई करेगा। Option number two is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Question number 26 on your screen is which pair of hydraulic turbine you will choose if the operating condition of head is more than 400 meter and for part load operation respectively. बताइए इसका आंसर क्या होगा? ट्राई कीजिए everyone. Just try to give me the answer, anyone. Sir आप कहां से क्लास लेते हैं? मैं घर से क्लास लेता हूं। आज बारिश बहुत ज्यादा है ना, तो सुबह से आज बिजली बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट कर रही है। हाँ, इसका आंसर बताइए, इसका आंसर क्या होगा? मैं घर से ही क्लास लेता हूं। ओके, सी सी सी, और कोई, और कोई सी बोल रहे हैं? ट्राई कीजिए, इसमें ट्राई कीजिए everyone, just give it try everyone.
इसके रिगार्डिंग स्क्रीनशॉट मैंने आपके ग्रुप पे डाला हुआ है, टेलीग्राम ग्रुप पे, फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन। बिल्कुल सही, सी इज द करेक्ट आंसर, बहुत बढ़िया। So Pelton wheel turbine and the Kaplan turbine, इसका रीजन क्या है आपके ग्रुप पे मैंने डाला हुआ है, आप एक बार चेक कर लीजिए। Question number 27, the maximum possible value of group index. तो ग्रुप इंडेक्स क्या है आपका, इसकी वैल्यूज आप लिख लीजिए student, that is equal to 0.2 times of A plus 0.005 times of A C plus 0.01 times of B D. ये आपका ग्रुप इंडेक्स है। ए बी सी डी क्या है ये मैं आपको शायद एक बार पहले भी क्लास में बता चुका हूं। तो ग्रुप इंडेक्स की वैल्यू कहां से कहां तक लाई करती है, who will give me the answer, try कीजिए। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर, बिल्कुल सही, option number 2 is the correct answer. जो ग्रुप इंडेक्स की वैल्यू जो है आपकी 0 से लेकर के 20 के बीच में लाई करती है। तो जो मिनिमम वैल्यू होती है ग्रुप इंडेक्स की दैट इज इक्वल टू 0, और जो मैक्सिमम वैल्यू है ग्रुप इंडेक्स की दैट इज इक्वल टू 20। कभी कभी आपसे ना बीच की वैल्यू भी पूछ लेता है, बोलता है कि अच्छा बताओ ग्रुप इंडेक्स अगर आपका 5 है तो वो किस टाइप की सॉइल है, पुअर सॉइल है, वेरी पुअर सॉइल है, किस टाइप की सॉइल है, तो वो भी आप याद रखिएगा। अगर आपका ग्रुप इंडेक्स जो है 0 से लेकर के 1 तक लाई करता है, इसको मैं बोलता हूं गुड सॉइल। ये गुड से मतलब क्या है, दिखने में अच्छी नहीं है, इसकी शियर स्ट्रेंथ बड़ी अच्छी है, गुड का मतलब ये होता है सॉइल में, राइट। अगर आपका, अ, ग्रुप इंडेक्स जो है वो 2 से लेकर के 4 के बीच में लाई करता है, इसको मैं बोलूंगा fair soil, that is called as a fair soil. अगर ये आपका 5 से लेकर के 9 तक लाई करता है, it is said to be as a poor soil. Poor मतलब शियर स्ट्रेंथ बहुत ही कम है इसकी। और अगर आपका 10 से लेकर के 20 के बीच में लाई करता है, it is said to be as a very poor, very poor soil, right. तो अगर आपसे कोई पूछे कि अगर आपका ग्रुप इंडेक्स 6 है तो कौन से टाइप की सॉइल है, तो आपका आंसर क्या होगा, पुअर सॉइल। अगर ग्रुप इंडेक्स 11 है, 12 है, तो कौन सी सॉइल है, वेरी पुअर सॉइल, ठीक है। तो option number 2 is the most appropriate answer. बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। Question number 28, seepage failure on earth filled dam is due to. बताइए स्टूडेंट्स का आंसर क्या होगा। जो सीपेज फेलियर आपका होता है अर्थ फिल्ड डैम में, वो किसकी वजह से होता है? Number 1 toe erosion, number 2 wave erosion, number 3 gullying, number 4 sloughing. बताइए, ये बड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए students, anyone. Okay, toe erosion, toe erosion, और कोई? Okay okay, toe erosion, no idea. कोई स्लोइंग बोल रहा है, कोई टो इरोजन बोल रहा है। लखनऊ में भी बारिश हो रहा है, गलिंग, कोई गलिंग बोल रहा है, नो आइडिया। देखिए स्टूडेंट समझिए बड़े ध्यान से, seepage failure on earth filled dam. अब देखिए जो सीपेज फेलियर है वो दो तरीके से होता है, या तो फाउंडेशन के अंदर से हो सकता है, राइट, या फाउंडेशन, ये देखो फॉर एग्जांपल ये आपका डैम है, आपका अर्थ फिल्ड डैम, राइट, तो या तो आपका फाउंडेशन के अंदर से आपका हो सकता है जिसको हम लोग बोलते हैं पाइपिंग फेलियर, और या फिर फाउंड आपका डैम के अंदर से भी आपका हो सकता है, राइट।
लेकिन समझिएगा बड़ा ध्यान से, सीपेज फेलियर जो है आपका किसकी वजह से होता है? जो डाउन स्ट्रीम एंड पे ना, डाउन स्ट्रीम एंड पे जो सॉइल होती है वो कंप्लीटली धीरे धीरे सैचुरेट हो जाती है, एंड सैचुरेट होने की वजह से धीरे धीरे उसकी शेयर स्ट्रेंथ काफी कम हो जाती है, चाहे वो आपका फाउंडेशन हो या फिर आपका ये डाउन स्ट्रीम एंड हो आपके डैम का। तो ये एकदम गीला हो जाएगा आपका। गीला क्यों होता है? बिकॉज इसके अंदर से आपका सीपेज आपका पानी का होता रहता है, एंड बिकॉज ऑफ दैट जो आपकी डाउन स्ट्रीम एंड है आपका, इट बिकम्स कंप्लीटली वेट, एकदम गीला हो जाता है आपका। And after some time because its shear strength becomes very small और the shear strength decreases to a very considerable value, तो इसकी वैल्यू जो ये जो है आपका फेल हो जाता है। इस पूरे प्रोसेस को कि डाउन स्ट्रीम आपका एकदम गीला हो गया, राइट, और फिर बाद में वो फेल हो गया उसके शेयर स्ट्रेंथ कम होने की वजह से, इसको हम लोग बोलते हैं sloughing, that is called sloughing, right. इसलिए मैं बोल रहा था बड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन आपके एमपीएससी में आ चुका है, एमपीपीएससी सॉरी, जो अभी मेरे से बोल रहा था कि एमपीपीएससी की तैयारी कराओ सर, एमपीपीएससी में आ चुका है 2017 में, याद रखिएगा इसका, राइट। तो sloughing is the correct answer, option number 4 is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Question number 29, raft foundation are generally preferred to when they are required for individual footing is more than, बताइए who will give me the answer of this question, anyone? Okay, Pithara, Pithoragarh में जो है बारिश हो रही है, अरे क्या बात है, किस जगह का नाम ले लिया आपने, बड़ी प्यारी जगह है Pithoragarh, right, Dharchula, right, Pithoragarh. Okay, D D D D D, और कोई, और कोई डी डी, बिल्कुल सही, option number D is the correct answer. Sir ये क्वेश्चन आप पहले भी करा चुके हो बिट्टू, मैं इतने क्वेश्चन करा चुका हूँ, मेरे को खुद भी याद नहीं है कौन सा क्वेश्चन रिपीट है कौन सा नहीं है। कई बार दिमाग में आता है कि हाँ ये तो क्लास में कराया था तो वो रिपीट होता है आपका, राइट। इतने क्वेश्चन करा चुका हूँ स्टूडेंट्स, अगर आप मेरे साथ बने हुए ना एन डब्ल्यू डी ए से, तो मैंने N W D A से सीरीज चालू करी थी, राइट, और हर एक लेक्चर में कम से कम 40 क्वेश्चन तो होते हैं, अप्रोक्सीमेटली दो ढाई महीने हो चुके हैं और डेली लेक्चर्स होते हैं। सोचिए अगर डेली के 40 क्वेश्चन आपने करे होंगे तो एक महीने के कितने क्वेश्चंस हो गए आपको, 3 महीने कितने क्वेश्चंस हो गए, तो इतने क्वेश्चंस हम कर चुके हैं, तो ऑब्वियसली बात है कुछ रिपीटेड भी होंगे इसमें, right, I can understand that. Question number 30, skin frictional resistance along a pile is provided by, बताइए जो स्किन फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस है अलोंग अ पाइल वो कौन प्रोवाइड करता है, इज प्रोवाइडेड बाय, बताइए, who will give me the answer, anyone? Hmm, okay, 30 का A, relative stiffness of the pile, relative settlement of the pile, और कोई? झारखंड में कब होगी बारिश? कल हो जाएगी, कल हो जाएगी, अभी फोन आया था, कल हो जाएगी। C, okay, relative settlement of the pile and the soil, और कोई? कोई सी बोल रहा है, कोई सी बोल रहा है, कोई 1 बोल रहा है।
ओके, बिल्कुल सही, option number C is the correct answer, simple आपका, right. Relative settlement of the pile and the soil, option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, question number 31, consider number 1 mechanical straining, number 2, ये इसका नाम लेना बड़ा अजीब है, राइट, एकदम जीभ टेढ़ी हो जाती है, पर समझ जाना ये पतला क्या होता है। नंबर 2 क्या है, ऊपर जो पतली सी लेयर जम जाती है, राइट, शुमुत्सगे जो भी है, ठीक है। Number 3 sedimentation and flocculation, flocculation. Number 4 electrolytic chamber. तो बताइए इसका क्या आंसर होगा, the process of filtration are, इसमें से कौन सा जो है फिल्टरेशन का प्रोसेस है, समझ जाइए, मतलब दूसरे नंबर की भावना को समझ जाइए, राइट, क्या है वो, वो पतली सी जो लेयर जम जाती है ना उसी को बोलते हैं, अ, शुमुत्सगे जो भी है, हाँ ठीक है। पारस धाकड़ जी एकदम धाकड़ कमेंट कर रहे हो आप एकदम, धाकड़ छोरा। ओके 4 4 4, और कोई, और कोई? The process of filtration number 3। <laughs> दो नंबर वाला नेम रिपीट कर दीजिए एक बार, समझ जाइए, मतलब दो नंबर का मतलब है भावनाओं को समझो, ब्रैकेट में लिखिए भावनाओं को समझो। तो पहला है मैकेनिकल स्ट्रेनिंग, दूसरा है भावना को समझो, तीसरा है सेडिमेंटेशन एंड फ्लॉक्यूएशन, एंड चौथा है आपका इलेक्ट्रोलाइटिक चैम्बर। ओके <laughs> दिक्कत हो रही है, पता नहीं रखा हो किसी फ्रेंच फ्रेंच ने। ओके सी सी बिल्कुल सही, option number C is the correct answer. 1 2 3 4 सारे के सारे यहाँ पे, ठीक है ना, option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, question number 32, Which of the following is the correct sequence of slow sand filters, rapid sand filter, pressure filter in the decreasing of the order of their filtration rates? बताइए इसका आंसर क्या होगा, इजी क्वेश्चन है, ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स, इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए एवरीवन। 1 1 1, बिल्कुल सही स्टूडेंट। सबसे ज्यादा आपका फिल्टरेशन रेट किसका है आपका, that is the, uh, pressure filter. सबसे ज्यादा फिल्टरेशन आपका रेट आपका इसका है 3 का। उसके बाद आपका कौन सा आपके, इसके बाद है आपका, uh, नंबर, उसके बाद है आपका रैपिड सैंड फिल्टर, कहाँ पे आपका, या अच्छा नंबरिंग बाद में करिए, चलो कोई बात नहीं। और उसके बाद नंबर 2 है, उसके बाद नंबर 1 है आपका, option number 1 is the correct answer, ठीक है, बहुत बढ़िया, option number 1 is the correct answer. Question number 33, Imhoff tank results in dash removal of solids and dash removal of BOD. बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। अच्छा मैं फिल्ट्रेशन रेट भी यहाँ पे लिख देता हूँ, कई बार ना बच्चों को बड़ी कंफ्यूजन होती है सर फिल्ट्रेशन रेट कितना है, तो जो स्लो सैंड फिल्टर है आपका, स्लो सैंड फिल्टर, जो स्लो सैंड फिल्टर है इसका जो फिल्टरेशन रेट है आपका, अगर मैं लीटर्स की बात करूं तो 100 से लेकर के 200 लीटर्स पर आवर पर मीटर स्क्वायर, 100 से लेकर के 200 litres per hour per metre square. तो ये तो है आपका स्लो सैंड का। अगर मैं रैपिड सैंड फिल्टर की बात करूं, रैपिड सैंड फिल्टर आरएसएफ मैंने इसको नाम दे दिया, तो 3000 से लेकर के 6000, 3000 से लेकर के 6000 litres per hour per metre square. और जो आपका प्रेशर फिल्टर है, आपका पीएफ, पीएफ बोले तो प्रेशर फिल्टर, इसका जो फिल्टरेशन है 6000 से लेकर के 15000, सो 6000 से लेकर के 15000 litres per hour per metre square. So these are the various values of the, अलग अलग बुक में अलग अलग लिखा हुआ है, राइट। अगर आपने कुछ और याद किया हुआ है तो वो भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये अलग अलग बुक में अलग अलग लिखा हुआ है, ठीक है। Option number 1 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 33 का आंसर बताइए, 33 का आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। Okay, B B B B, और कोई? बिल्कुल सही, B is the correct answer. रटने वाला क्वेश्चन है आपका। इमहॉफ टैंक क्या करता है? Results in 60 to 65% of removal of solids and 30 to 40% removal of the BOD. Option number 2 is the most appropriate answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 34, the acceptable colour, sorry acceptable outdoor noise level in urban residential area. इसका आंसर बताइए, ये एनवायरनमेंट का क्वेश्चन है आपका, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। नॉइस पॉल्यूशन से क्वेश्चन है आपका वाला। ओके सी, ये जीपीएससी में आया हुआ है, साकेत सिंह जी बोल रहे हैं, वेरी गुड साकेत, बहुत बढ़िया, इसका मतलब पढ़ते हो आप। 3 3 3, और कोई, और कोई? 3 3 3, बिल्कुल सही, option number 3 is the correct answer, option number 3 is the correct answer, right. अब क्वेश्चन ये आता है कि सर बाकी की वैल्यूज भी आप बता दीजिए। देखो आप बोलोगे मैं टेबल भी डाल दूंगा, चलो एक काम करते लिख ही देता हूँ, राइट। तो एक है आपका रूरल एरिया, रूरल, राइट। तो रूरल में आपका जो वैल्यू लाई करता है 25 से लेकर के 30 डेसिबल्स, 30 डेसिबल्स, राइट। इसके अलावा आपका सब अर्बन एरिया, सब अर्बन एरिया, तो सब अर्बन एरिया में लाई करेगा 30 से लेकर के 40, 30 से लेकर के 40 डेसिबल, राइट। इसके अलावा जो मैं इसकी बात कर रही थी that is equal to, uh, residential urban area, residential urban area, इसकी वजह से मैं टेबल आपके ग्रुप पे भी डाल दूंगा, आप चिंता मत कीजिए, राइट। अगर आप लिखना चाहो तो आप लिख भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, अदरवाइज मैं आपके ग्रुप पे डाल दूंगा, ठीक है। तो रेजिडेंशियल अर्बन एरिया इसकी 35 से 45, 35 से 45 डेसिबल्स, राइट। इसके अलावा स्टूडेंट्स आपका, अ, सिटी के अंदर 45 से 55, सिटी के अंदर 45 से 55 डेसिबल्स। और एक और लिख लीजिए आप, industrial area 50 60, industrial area, industrial area 50 से लेकर के 60 डेसिबल्स। बहुत बढ़िया, तो option number 3 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, next question is question number 35, which of the following statement is correct. Number 1, अच्छा आप ही पढ़िए इसको, आप बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। कंटूरिंग से क्वेश्चन है, anyone try to give me the answer. हाँ मैं डाल दूंगा इसको, ठीक है ना, मैं डाल दूंगा आपके ग्रुप पे। हाँ ओके, सिंटू पटेल जी बोल रहे हैं फीलिंग, किस चीज की फीलिंग सिंटू पटेल जी? आपने टेंथ का क्वेश्चन का आंसर तो अभी दिया पाँच मिनट पहले, टेंथ क्वेश्चन का, अभी थर्टी फाइव पे चल रहा है, राइट? आपका नेट थोड़ा स्लो चल रहा है तो थोड़ा ध्यान से। ओके, बी बी बी, और कोई बी बोल रहे हैं? ओके, बी बी बिल्कुल सही स्टूडेंट, देखिए ध्यान से पढ़िए इसको। Closed contours with higher values inward represent depression, बिल्कुल गलत। अगर हायर वैल्यूज अंदर की तरफ होंगे तो वो आपका एलिवेशन को रिप्रेजेंट करता है, माउंटेन या हिल को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, गलत है आपका। The contour lines crossing a valley have values, have higher values on the convex side. देखो स्टूडेंट्स, ये वैली की तरफ कैसे होगा आपका, ये रिज लाइन है आपका, ये आपका रिज लाइन है आपका, तो रिज में तो आपके कंटूर्स कुछ ऐसे बनते हैं, like this we have the ridge lines, ridge contours, right. तो ये आपका रिज लाइन है आपका, रिज लाइन को हम लोग वाटरशेड लाइन भी बोलते हैं, ridge line, ridge line is also called as watershed line. और आपका जो वैली है तो वैली में आपके कंटूर्स कुछ इस टाइप से आपके बनते हैं वैली के अंदर, like this you have the contours. Clear students? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? That is option number two is the correct answer. The profile levelling is done for determining, uh, determining the contours, ये गलत है आपका। The horizontal and vertical scales in longitudinal sections are generally equal, ये भी आपका गलत है आपका, right. Option number two is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, question number thirty six, uh, instrument used to compute area of the irregular shape marked on paper is known as which type of instrument? बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। ओके, थर्टी सिक्स का बी बोल रहे हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है आपका, it is a very easy question. बताइए इसका आंसर क्या होगा, स्टूडेंट ट्राई कीजिए everyone, just give me the answer of this question everyone. हाँ, ओके, बिल्कुल सही स्टूडेंट, बिल्कुल सही। So planimeter is the correct answer of this question, ठीक है, planimeter is the correct answer. अच्छा, एक चीज बताओ मेरे को, बाकी जो इंस्ट्रूमेंट्स लिखे हुए हैं किसी को पता है कि बाकी इंस्ट्रूमेंट्स का मतलब क्या है? प्लेनीमीटर का तो आपने मेरे को बता दिया कि प्लेनीमीटर चलो एरिया निकालने के लिए यूज होता है, राइट। एक आपका पैसोमीटर होता है, पैसोमीटर क्या होता है स्टूडेंट्स आपका, राइट, ये एक आपका, अ, एक वॉच की तरह का आपका इंस्ट्रूमेंट है जो कि लोग अपने हाथ में भी पहनते हैं, अपने शोल्डर पे भी लगाते हैं, जो कि नंबर ऑफ स्टेप्स को काउंट करता है। आपने देखा होगा ना कि लोगों के एप्लीकेशन में, मोबाइल में आजकल एप्लीकेशन होती है, लोग बोलते हैं कि मैंने जो है आज दो हज़ार स्टेप्स चला, मैंने आज पांच हज़ार स्टेप्स चला, राइट। वो जो, अ, इंस्ट्रूमेंट है आपका उसको बोलते हैं पैसोमीटर। सो पैसोमीटर से आप ना नंबर ऑफ स्टेप्स को आप काउंट करते हो, right, you calculate the number of steps, ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। अगला क्वेश्चन है आपके पास question number thirty seven, the last reading from a level before changing its place is called as which type of reading? बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए एवरीवन।
हाँ बिल्कुल सही। हाँ पेडोमीटर का भी वही काम है, लेकिन पेडोमीटर आपका इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट है, राइट। पेडोमीटर से क्या है कि अगर आप जो है फॉर एग्जांपल अगर आप हाथ भी ऊपर नीचे करोगे ना तब भी वो आपके स्टेप्स काउंट कर लेगा। So pedometer is a type of you can say electronic instrument. Foresight, foresight बिल्कुल सही, four, foresight is the correct answer. ये आपका यहाँ पे लेवल रखा हुआ है, राइट। पहले सबसे पहले आप बैक साइट लोगे, then you will take the intermediate sights also, और लास्ट का जो स्टेशन होगा you will take the foresight. और फोर साइट के बाद this point is also called the change point, CP. फिर आप अपने इंस्ट्रूमेंट को यहाँ पे रखोगे and then again you will take the back sight on the same, uh, station जहां पे आपने फोर साइट लिया था, और फिर आप आगे, uh, साइटिंग आप करोगे, ठीक है। तो foresight is the correct answer this question. बहुत बढ़िया। Question number 38, in a vertical photograph relief displacement is always radial from the, जो रिलीफ डिस्प्लेसमेंट है आपकी वो किससे रेडियल होती है? ये कुछ दिन पहले मैंने आपके ग्रुप पे क्वेश्चन भी डाला हुआ था, राइट। जब पोल मैंने कराया था ना तो कुछ क्वेश्चन भी डाला हुआ था। बताइए इसका आंसर क्या होगा। लेट अस से ये आपका टावर है स्टूडेंट्स, ये टावर है और आपने यहां से कहीं से फोटो ले लिया, लेट अस से आपने यहां से कहीं से आपने फोटो ले लिया, इस पॉइंट से आपने, राइट, यहां से आपने फोटो ले लिया, राइट। तो ये आपका टॉप ऑफ टावर है आपका, राइट, और ये आपका बॉटम ऑफ टावर है, आपने दोनों का यहाँ पे फोटो ले लिया इस टाइप से, राइट। नाउ स्टूडेंट्स यहां से इसका जो टॉप का वो डिस्टेंस होगा आपका, कुछ बॉटम का डिस्टेंस होगा, ये जो डिस्टेंस है आपका D, D is called as a relief distance, that is equal to R minus R dash. तो मान लो कि ये आपका आर है आपका और ये आपका आर डैश है आपका, तो R minus R dash is called as the relief displacement. तो रिलीफ डिस्प्लेसमेंट का जो आप डिस्टेंस निकाल रहे हो वो कहां से निकालते हो, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। ओके, डी डी डी, कोई डी बोल रहा है, कोई बी भी बोल रहा है, कोई बोल रहा है नो आइडिया। बिल्कुल सही, that, that point is called as the principal point. तो आप प्रिंसिपल पॉइंट से आप इसका डिस्टेंस निकालते हो, right. You get the distance from the principal point, right. I hope आपको समझ में आया स्टूडेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question is question number 39। The rise in the maximum flood level upstream of the weir caused due to the construction of the weir across the river is called as. देखिए स्टूडेंट्स, ये सिर्फ वियर में आपको देखने को नहीं मिलता है। आज मैं रात को आपको ब्रिज इंजीनियरिंग की क्लास लूंगा तो वहां पे भी ये चीज आपको देखने को मिलती है। लेट अस से ये आपका जो है, ये आपने एक ब्रिज बनाया, राइट। वियर में तो देखने को मिलता ही है, इसके अलावा ब्रिज में भी देखने को मिलता है। ये आपने ब्रिज बनाया, लेट अस से ये आपका ब्रिज हो गया, यहाँ पे आपका एबटमेंट वगैरह हो गया, यहाँ पे लेट अस से आपका एबटमेंट आपका हो गया, राइट, इस टाइप से आपका एबटमेंट आपका हो गया ये वाला, ऐसे कुछ करके, राइट। नाउ स्टूडेंट्स यहाँ पे जब आप देखोगे ना तो धीरे धीरे क्या होगा, यहाँ पे पानी का लेवल आपका बढ़ना चालू हो जाएगा। एंड इसको हम क्या बोलते हैं, बिल्कुल सही, that is called the efflux, इसको बोलते हैं efflux, efflux, that is called as the efflux. तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, option number 2 is the most appropriate answer. बहुत बढ़िया स्टूडेंट, राइट। सिर्फ वियर में देखने को नहीं मिलता है, ब्रिज में भी देखने को मिलता है। हाँ बिल्कुल सही, ये ब्रिज में भी आपको देखने को मिलता है, बिल्कुल सही, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। The next question on your screen is question number 40 and the last question, right? Because एक घंटा मुझे दिया गया था। Last question, which of these cannot be a cause of water logging in canals? इसमें से कौन सा जो है वाटर लॉगिंग का कॉज नहीं है? Number 1, adequate surface drainage. Number 2, over and intensive irrigation. Number 3, impervious obstruction. Number 4, submergence due to floods. Now who will give me the answer? बताइए इसका आंसर क्या होगा।
हाँ, राघव गुप्ता जी क्या सर प्लीज हेल्प मी, पढ़ने में मन नहीं लगता है पर मैं पढ़ना चाहता हूँ, बहुत परेशान हूँ बहुत दिनों से। राघव गुप्ता जी अब आपने ब्रह्मास्त्र चलाया आपने, राइट, आपने वो बात बोली है जो कि सभी बच्चों की प्रॉब्लम है। पढ़ने में क्यों मन नहीं लगता है, that is the main reason ना, पढ़ने में मन क्यों नहीं लगता। Yes, option number 1 is the correct answer. अगर आप एडिक्वेट सरफेस ड्रेनेज दोगे तो आपको वाटर लॉगिंग का सामना नहीं करना पड़ेगा। Option number 1 is the correct answer, it is not the cause of the water logging. ठीक है स्टूडेंट्स, अगर आपके 40 में से इस वाले एग्जाम में if you are getting more than और equal to 35, suppose that हर एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का था और जो आपका नेगेटिव मार्किंग है 1/4 was the negative marking, if you are getting more than 35 marks, इसका मतलब आपकी तैयारी क्या है, गुड है आपकी तैयारी, right. If you are getting less than 35, इसका मतलब आपको इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है, यू स्टिल नीड इंप्रूवमेंट। ठीक है, इंप्रूवमेंट कैसे होगी, दोबारा अपने नोट्स पढ़िए, दोबारा और क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, then you will be improving. ठीक है, अकेलापन लगता है सर बहुत, ऐसा लगता है कि कोई, आपने बहुत मतलब डीप बातें कर रहे हैं आप राघव गुप्ता जी, राइट। हाँ, आज, आज ब्रिज की क्लास होगी, अ, 10 बजे से लेकर के 11 बजे तक, ठीक है, हाँ 10 से 11 मनमोहन सिंह जी, ठीक है, अरे मनमोहन सिंह कहाँ थे आप, ठीक है, तो 10 से 11 आपकी क्लास होगी ब्रिज की। राघव गुप्ता जी, अब अकेलापन लगता है, मतलब मैं क्या ही बोलूं, अकेलापन क्या कर सकते, देखो मैं उस फीलिंग से कभी गुजरा नहीं हूं जो आप फीलिंग आप बता रहे हो मेरे को, राइट, मैं कभी गुजरा नहीं हूं उससे। हाँ, ब्रिज की क्लास होगी 10 से 11, कहां पर होगी मैं आपके, अ, टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दूंगा स्टूडेंट्स, जिसको टेलीग्राम ग्रुप का नहीं पता मेरे, तो मैं एक बार आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी बता देता हूँ। देखो स्टूडेंट्स, ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है आपका, अ, this is the Telegram group, ये वाला at the rate of Varun sir Testbook करके टेलीग्राम ग्रुप है, आप इसको सर्च कीजिएगा टेलीग्राम पे, आपको पीडीएफ में वहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा और कुछ क्वेश्चंस वगैरह मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है ना। तो चलिए राघव गुप्ता जी, आपकी जो समस्या का निवारण हम अगली क्लास में करेंगे, ठीक है, अभी टाइम भी नहीं है, लेकिन आप पढ़ाई पर ध्यान दीजिए राघव गुप्ता जी। अगर पढ़ाई का मन नहीं करता है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कहीं पे 3-4 दिन के लिए आप घूम फिर के आ जाइए, अपने रिलेटिव के पास चले जाइए, किसी फ्रेंड के पास आप चले जाइए, राइट। अगर मन नहीं लग रहा तो पेरेंट्स से बात कीजिए, ठीक है ना, वो मन क्यों नहीं लग रहा है, what is the reason for it. अकेलापन आपको लगता है, आपके दोस्त नहीं है क्या, दोस्त नहीं है तो दोस्त बनाइए आप, राइट, कुछ ना कुछ तो आप कीजिए। पबजी खेल लो, पबजी में दोस्त बन जाते हैं, पबजी खेल लो, क्या दिक्कत है, ठीक है, दोस्त बनाओ आप, जब तक दोस्त लाइफ में नहीं होंगे तो अकेलापन लगेगा आपको, यू विल फील अकेलापन, ठीक है। और क्या बोल सकते हैं इसमें, चलिए ठीक है student, so thank you everyone, have a nice day, bye bye, take care, आप लोग ध्यान रखिए अपना, ठीक है, बाय, टेक केयर।